हलो दोस्तों मैं दिपक कुमार और आप देख रहे हैं ओय पांडे जी दोस्तों डोमेन हम इस वज़े से ट्रांसफर करते हैं ताकि उसे रिन्यू करते वक्त हमें कुछ डिसकाउंट मिल सके या फिर हमारे पुराने वाले डोमेन रिजिस्टर पर कोई प्रोब्लेम आ रही हो दोस्तों डोमेन खरीकते वक्त हमें 100, 200, 300 रुपे में आराम से डोमेन मिल जाता है लेकिन रिन्यू करते समय वही डोमेन हमें 900 या फिर 1000 का पड़ता है इसलिए डोमेन ट्रांसफर एक अच्छा ओप्षन है जिसके जरी आप कुछ पैसे बचा सकते हैं आज मैं आपको ये डोमेन गोडाडी में ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ इस डोमेन को मैंने बिग रॉक से खरीदा था एक साल के लिए 125 रुपे में और ये दो दिन में एकस्पायर हो जाएगा अगर मैं इसे बिग रॉक में ही रिन्यू करता हूँ तो ये मुझे 824 रुपे का आएगा लेकिन अगर मैं इससे गोडाडी में ट्रांसफर कर देता हूँ तो इस डोमेन के लिए मुझे 375 रुपे पे करने होंगे और साथ ही एक साल का extension भी मिलेगा तो चलिए दोस्तों देखते हैं आप एक डोमेन को बिग रॉक से गोडाडी में कैसे ट्रांसफर करते हैं डोमेन ट्रांसफर करने के लिए सब से पहले आपको अपने ब्राउजर के एक टाब में BigRock के website को open करके उसमें login करना है जिसमें आपका domain है और अपने दूसरे टैब में GoDaddy website को open करके उसमें login कर लेना है अगर आपका GoDaddy में account नहीं है तो सबसे पहले एक account create करके उसमें login कर लिजे BigRock में login करने के बाद आपने जो domain यहां से खरीदा होगा वो आपको show करेगा तो directly आपको यहां पे अपने domain पर click करना है दोस्तों अब हम आचुके हैं अपने manage domain के section में यहां पे आपको domain को transfer करने से पहले दो तिन बातों का ध्यान देना होगा सबसे पहले आपको यहां पे company द्वारा provide किया गया theft protection को off करना है तो यहां पे click करके आप यहां से disable कर लिजे और यहां से update theft protection status पे click कर लिजे अगर आपका यहां पे privacy protection का option भी on दिखा रहा है तो उससे भी आप off कर लिजे क्यूंकि इससे disable किये भीना आपका domain transfer नहीं हो पाएगा इसके अलावा आपको domain secret के अंदर एक code मिलेगा वो भी आपको चाहिए लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं हमारे go daddy के account में यहां पर menu पे click कर ये और domain के अंदर domain transfer पे click कर लिजे जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं हम सिर्व 375 रुपे में एक .com domain को transfer कर सकते हैं और वो भी one year extension के साथ अब आपको यहां search box में अपना domain name enter करना होगा और इसके बाद आप यहां पे search पर click कर लिजे अब आपके सामने इस तरह का एक page open होगा यहां पे आपको get authorization code box के अंदर आपने जो big rock में domain secret का code में ने बताया था उसे paste करना होगा इसलिए सबसे पहले हम चलते हैं big rock के अंदर और यहां पे domain secret और आपको यह जो code दिख रहा है उसे यहां से copy करना है और यहां पे इसे paste करना है अब आपको यहां पे continue पे क्लिक करना है यहां अगर आप चाहें तो अपने domain पर privacy protection खरीच सकते है अगर आपको यहां पे privacy protection नहीं खरीचना है तो directly continue पे क्लिक कर लिजे अब हम आ चुके हैं GoDaddy के billing section में यहां पे हमें जो domain है वो tax मिला के 433 रुपे पड़ रहा है अगर GoDaddy में कोई offer नहीं है तो domain transfer के लिए आपको 7500 रुपे पे करने होंगे अब आपको यहां पे जो billing information दिखा रहा है अपना details डालना है और इसे save कर देना है इसके बाद आपको पास एक payment option दिखाएगा यहां पर आप अपना debit card का detail डाल दीजे और इसे save कर लिजे अब आपको यहां पे complete purchase पे click करके अपने order को confirm कर देना है तो दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं हमारा जो domain transfer का purchase है यह complete हो चुका है इस transfer को complete होने में 3-4 दिन लगते है इसके आलाबा आपको 24 घंटे का अंदर big rock से एक mail आएगा जिसमें बताया होगा कि अगर आप domain transfer नहीं करना चाहते तो यहां पे click कर लिजे अगर आप domain transfer को confirm करना चाहते है तो इस message को ignore कर दिजे इसके बाद आपका 3-4 दिन में domain transfer complete हो जाएगा और इस transfer के बक्त आपके domain में कोई भी problem नहीं आएगा या फिर आपका side down नहीं होगा तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो helpful है तो इसे like कीजिए, share कीजिए अगर आपका अभी भी कोई doubt है तो आप मुझे नीचे comment में पूछ सकते है